नमस्तुभ्यम वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सबका Sapiens Quest में। तो हम लोग आज चैप्टर सिक्स पढ़ेंगे, हिंदी जो क्लास ट्वेल्थ का हम लोग का चल रहा है सीरीज में, शमशेर बहादुर सिंह जी को। आज इनकी कविता है जो उषा कविता है, इसको हम लोग पढ़ेंगे। पहले थोड़ा सा कवि परिचय पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम अपने टॉपिक पर, अपने कविता पर आएंगे कि इनका जन्म तेरह जनवरी सन उन्नीस सौ ग्यारह देहरादून में हुआ था। देहरादून देखिए, पहले जब उत्तर प्रदेश बटा नहीं हुआ था तो देहरादून जो प्रांत है पहले इसी प्रांत में आता था, तो उत्तर प्रदेश का ही जिला माना जाता था, परंतु जब बट गया तो अब उत्तराखंड में चला गया। तो वहाँ के ये थे। इनके जो प्रकाशित रचनाएं हैं, कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, चुका भी हूँ नहीं मैं, इतने आ पास अपने बात खोलेगी, काल तुझसे होड़ है मेरी, उर्दू हिंदी कोश का संपादन, और साहित्य अकादमी तथा कबीर सम्मान से इनके पुरस्कार भी सम्मानित है। साहित्य अकादमी और कबीर सम्मान काफ़ी उच्च सम्मान माने जाते हैं। और सन उन्नीस सौ तिरानवे अहमदाबाद में इनका निधन हो गया। तो तुझे धरती का गद्य पढ़ा है, उसकी सहजता प्राण है। तो तुमने धरती का पद्य पढ़ा है, उसकी सहजता प्राण है। अब ये बता रहे हैं कि बहुत ही कम शब्दों में देखिए इन्होंने कितनी बड़ी व्याख्या कर दी कि धरती का पद्य क्या है। धरती पर जो उसकी रचनाएं हैं कौन है, धरती पर उसकी रचनाएं क्या है, जीव है। जीव जो जड़ अचल जो जगत है, जो इस संसार में जो है जो व्याप्त प्राणी समूह है, जिसमें जीवन की संकल्पना है, जो इस जीवन को, जो इस पृथ्वी को कहीं न कहीं आलोकित करता है, इसको अलंकृत करता है, वो क्या है, वो वहाँ के प्राण है। यानी कि जो पेड़ पौधे, पक्षी, नदी नदियाँ, तालाब, मनुष्य सभी कहीं न कहीं इसके बच्चे हैं और इसी की एक पद्य रचना भी करते हैं। खुद को उर्दू और हिंदी का दोआब मानने वाले शमशेर की कविता एक संधि स्थल पर खड़ी है। संधि स्थल अर्थ का होता है, संधि का मतलब जोड़ना होता है, स्थल का मतलब जगह। यहाँ पर हिंदी और उर्दू को जोड़ने की बात कही जा रही है। दोआब का मतलब भी होता है जहाँ पर दो नदियाँ मिले, तो दो का अर्थ होता है दो, और जो आपका मतलब होता है, आपका मतलब नदियों से होता है। तो यहाँ पर दो साहित्य सृजन की बात की जा रही है। एक यह संधि एक और साहित्य, चित्रकला और संगीत की है, तो दूसरी ओर मूर्तता और अमूर्तता की तथा इंद्रिय और इंद्रियेतर की है। विचारों के स्तर पर प्रगतिशील और शिल्प के स्तर पर प्रयोगधर्मी कवि शमशेर की पहचान एक बिंबधर्मी कवि के रूप में है। उनकी यह बिंबधर्मिता शब्दों से रंग, रेखा, स्वर और कूची की अद्भुत काशीदरी का मादा रखती है। उनकी, उनका चित्रकार मन कलाओं के बीच की दूरी को न केवल पाटता है बल्कि भाषातीत हो जाना है। उनकी मूल चिंता माध्यम का उपयोग करते हुए भी बंधन से परे जाने की है। तो जैसे कि हमने पुरानी कविता में पढ़ा था गजानन माधव मुक्तिजीत मुक्तिबोध वाले कविता में कि वो भी कहीं न कहीं ये मूल बंधनों से हट करके इस संसारिक मोहमाया से निवृत्त होकर के एक उच्च आदर्श को प्राप्त करना चाहते, वहीं कहीं न कहीं इनका उद्देश्य इनका भी है। देखिए जो दर्शनवादी कवि हैं, जो प्रकृति को भाव विभोर होकर मानते हैं, जो अपनी भावनाओं को उच्चतर स्तंभ, उच्चतर अवस्था पर ले जाने की बात करते हैं, वो कहीं न कहीं सांसारिक जो मोह माया, सांसारिक बंधु जो इनके रिश्ते नाते हैं, उनको कहीं न कहीं ये इनको ऊपर जाने की, इनसे ऊपर जाने की बात करते हैं। इनको कहीं न कहीं बंधन से मुक्ति चाहिए।
ओ माध्यम क्षमा करना कि मैं तुम्हारे पार जाना चाहता हूँ। देखिए ये माध्यम माध्यम क्या है? देखिए माध्यम वह हो सकता है जिस प्रकार से आप अपने जीवन की शैली को निर्वाह करते हैं, जिस प्रकार से आप अपने कार्य करते हैं, जो अपने आपके जो आपके जीवन से संबंधित जो वहाँ पर जुड़े हुए व्यक्ति हैं या फिर जुड़े हुए कोई भी तरीका हो सकता है, कोई भी भौतिक वस्तु हो सकती है, तो उनसे क्षमा मांगते हैं कि पार मतलब मुझे क्षमा करना, मैं इन सभी बंधनों से परे जाना चाहता हूँ, मैं बंधन में नहीं रहना चाहता। यहाँ पर कथा और शिल्प दोनों ही स्तरों पर कविता का मिजाज अलग है। उर्दू शायरी के प्रभाव से संज्ञा और विशेषण से अधिक बल सर्वनामों, क्रियाओं, अव्ययों और मुहावरों को दिया गया है। उन्होंने खुद भी कुछ अच्छे शेर कहे हैं। सचेत इंद्रियों का यह कभी सब कभी जब प्रेम, पीड़ा, संघर्ष और सृजन को गूंथ कर कविता का महल बनाता है तो वह ठोस तो होता ही है, अनुगूंजों से भी भरा होता है। वह पाठक को न केवल पढ़े जाने के लिए आमंत्रित करती है, बल्कि सुनने और देखने को भी। तो इनके साहित्य सृजन की कुछ बात हुई, उसके बाद हमें हमारी कविता के विषय में थोड़ा सा लाइनें दी गई हैं, इनको हम पढ़ेंगे, फिर कविता पर आएंगे कि प्रयोगवादी उन्नीस सौ तिरालीस से प्रारंभ कविता शिल्प संबंधी बहुत से प्रयोग लेकर आई। नए बिंब, नए प्रतीक, नए उपमान कविता के उपकरण बने। यहाँ तक कि पुराने उपमानों में भी नए अर्थ की चमक भरने का प्रयास प्रयोक्ता कवियों ने किया। अपना आस पड़ोस कविता का हिस्सा बना। प्रकृति में होने वाला परिवर्तन मानवीय चित्त जीवन चित्र बनकर अभिव्यक्त हुआ। प्रस्तुत कविता उषा सूर्योदय के ठीक पहले के पल पल परिवर्तित प्रकृति का शब्द चित्र है। देखिए यहाँ पर जो कवि की संवेदना है, जो कवि के भाव हैं, कहीं ना कहीं प्रकृति से जीवन चित्र को, प्रकृति को जीवन के तौर पर मानवीकरण प्रकृति का किया गया है। और जो कविता आपकी उषा है, ये कहीं ना कहीं उषा उस समय को कहते हैं जिस समय सूर्य उदय नहीं हुआ रहता, पर फिर भी जो सूर्य की किरणें हैं, जो सूर्य की लालिमा होती है, वह पूरे जगत में व्याप्त हो जाती है, पूरे आकाश में व्याप्त हो जाती है। तो वही बात हो रही है कि शमशेर ऐसे बिंबधर्मी कवि हैं जिन्होंने प्रकृति की गति को शब्दों में बांधने का अद्भुत प्रयास किया। कहीं ना कहीं ये प्रकृति को बहुत ही अच्छे से इनको पहचान कराते हैं प्रकृति के, प्रकृतिवादी कवि हैं। यह कविता भी इसका उदाहरण प्रस्तुत करती है, कभी भोर के आसमान को मूक दृष्टा नहीं है। अब देखिए मूक दृष्टा कौन होता है? मूक मतलब होता है जो बोल ना सके, और दृष्टा का मतलब देखने वाला, यानी कि वह चुपचाप खड़ा होकर के वो देखना नहीं चाहता। वह ऐसा नहीं है कि केवल चुपचाप खड़े होकर देख रहा है, कुछ बोल नहीं रहा। वह भोर की आसमानी गति को धरती के जीवन भरे हलचल से जोड़ने वाला सृष्टा भी है। वह चाहता है कि जो सुबह के समय पर जो भोर हो रही है, जो उषा हो रही है, आसमानी गति है जो, वह कितनी शांत है, परंतु उस शांति को वो हलचल से जोड़ना चाहता है। कहाँ के? जो इस धरती पर सदा के लिए जो कोलाहल भरा माहौल है, जहाँ पर पक्षी पशु पक्षी गुनगुना रहे हैं, अपनी मंद मस्त मुस्कान मुस्कान में मुस्का रहे हैं, अपनी नित्य क्रियाकलाप जो मनुष्य कर रहा है, जो उसके कवि के जीवन की जो कोलाहल है, जो जीवन के मनुष्य के जीवन के कोलाहल है, उनको कहीं ना कहीं वो एक संबंध स्थापित करना चाहता है। वो इसलिए वह सूर्यदेव के साथ एक जीवन परिवेश की कल्पना करता है जो कि गाँव की सुबह से जुड़ा है।
अब देखिए, प्रकृतिवादी कवि हैं, परंतु इन्होंने कहीं न कहीं शहर को अछूता रखा है और गाँव को बहुत ही ज़्यादा महिमा वर्णित किया है, महिमावान किया है। क्यों? क्योंकि जो वास्तविक प्रकृति होती है वो गाँव में ही पाई जाती है। वहाँ पर ये औपनिवेशता का जो प्रहार है ये बहुत ही कम हुआ है। प्रकृति आज भी कहीं संरक्षित है तो वह गाँव में है। गाँव के लोग प्रकृति से जुड़े हुए हैं। वहाँ सिल है, राख से लीपा हुआ चौका है। देखिए, सिल और राख से लीपा हुआ चौका और स्लेट की कालिमा पर चाक से रंग मलते अदृश्य बच्चों के नन्हे हाथ। आजकल तो स्लेट नहीं मिलती और जो सिल है वो भी सिल भी कहीं न कहीं आपके किचन से, आपके जो रसोई घर है वहाँ से समाप्त हो रहा है और जो राख से लिखा हुआ चौका होता है वो भी समाप्त हो रहा है। नहीं तो पहले होता ये था कि जो सिल थी, सिल में सभी लोग पीसने का काम करते थे, वह चाहे चटनी हो, चाहे सिल में दाल भी दरी जाती थी। और जो देखिए सिल और एक जाँत अलग अलग चीज़ें होती थी। एक में जाँत में दाल दरी जाती थी और सिल में जो है चटनी पीसने का काम होता है, मसाले पीसने का काम हुआ करता था। लेकिन आजकल मशीनों ने सभी जगह पर अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया है। और पहले होता ये था कि जो जलने के बाद जो राख बचती थी उससे जो है चौका लीपा जाता था। चौका मतलब जो चूल्हे के आसपास की जो जगह होती थी उसकी लिपाई की जाती थी। और स्लेट की कालिमा, बच्चे पहले पेन कॉपी इतनी ज़्यादा नहीं हुआ करती थी तो स्लेट छोटे छोटे हुआ करते थे और स्लेट में वह राख से जो है लिखा करते थे और राख से उसको जो है मतलब लेपित किया करते थे। और वहाँ पर उनके जो चाक होती है, जो इसको कहते हैं हम लोग छूही, उससे वो बच्चे लिखने का प्रयास करते थे, अपने जो उनके रचनात्मक शैली है उनको प्रयास करने का प्रयास करते थे। या एक ऐसे दिन की शुरुआत है जहाँ रंग है, गति है, भविष्य की उजास है और हर कालिमा को चीर कर अपने का एहसास कराती उषा। बहुत ही संदर्भित तौर पर इस कविता को व्याख्यान्वित किया गया है कि क्या कहा जाए, प्रकृति को इतने सुंदर तरीके से इसका चित्रण किया गया है कि मनुष्य भाव विभोर हो जाता है। इसका मानवीकरण संपूर्ण तरीके से किया गया है। देख सकते हैं आप किस तरह से उषा हो रही है। जो सूर्यदेव हैं वह पर्वत के मध्य से निकलते हुए इस धरती पर अपने सात घोड़ों के रथ को आ, लेकर आते जा रहे हैं। प्रात नभ था बहुत नील शंख जैसे। प्रात नभ कैसा था? नभ का मतलब आसमान, जो सुबह का आसमान था वह नीले शंख जैसा था। क्यों? क्योंकि जब आप देखते हैं कि लालिमा जब छाती है तो लालिमा छाती है तो आकाश भी लाल हो जाता है, परंतु वहाँ पर देखिए होता क्या है कि जो आकाश की यहाँ पर प्रतिकल्पना की गई है वह नीले शंख से की गई है। क्योंकि आप देखेंगे कि आकाश अधिकतर तौर पर नीला होता है और नीले होने के कारण कहीं न कहीं इस संसार में, इस पृथ्वी पर बहुत ही अत्यधिक मात्रा में उपलब्ध पानी के कारण होता है। भोर का नभ, सुबह का जो आसमान होता है, राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला पड़ा है। क्यों? जब आप देखते हैं कि जब राख से चौके को लीपा जाता है, जब जो चूल्हे के आसपास की जो जगह होती है, जो खास करके मिट्टी की होती है, मिट्टी को जब राख से लीपा जाता है तो वहाँ पर थोड़ी देर के लिए वहाँ पर जब पानी की व्याप्तता हो जाती है वह तो सूखा नहीं रहता, वहाँ पर गीला पड़ा होता है। तो वैसे ही जब देखते हैं संसार में जब सूर्यदेव की सूर्यदेव की पहली किरणें पड़ी, जो लालिमा से भाव विभुक्त कर देने वाली किरणें थी, जो नीले शंख आसमान में पड़ी, तो हुआ क्या कि जैसे लग रहा है कि राख से लीपा हुआ चौका आसमान में आसमान को वहाँ पर कभी संकल्पित करता है। बहुत काली सिल जरा से लाल केसर से कि जैसे धुल गई हो। अब देखिए, अगर सिल में आप केसर को पीसते हैं ना तो होता ये है कि सिल तो सिल का रंग जो है पत्थर के रंग में होता है, जैसा कि आप कह सकते हैं कि इन्होंने पत्थर, काले पत्थर का जिक्र किया है, तो यहाँ पर काला मान सकते हैं। तो वहाँ पर जब थोड़ी सी केसर यानी कि नाखून के बराबर केसर आप जब पीसते हैं तो पूरे सिल में वो फैल जाती है, क्योंकि केसर का रंग और स्वाद बहुत ही चटक होता है, उसका कार्य भी बहुत चटक होता है। तो जैसे कैसे हो रहा है कि जो सूर्य की लालिमा है, अब देखिए आसमान को सिल माना गया है और सूर्य को कहा मान, आसमान को कहा गया कि नीले शंख जैसा है और वहाँ पर राख से लीपा हुआ चौका पड़ा हुआ है। पर एक प्रतिमान यहाँ पर और माना गया है कि जिस प्रकार से सूर्य की जो किरणें हैं सुबह की, वह लालिमा से व्याप्त होती हैं, कहीं न कहीं एक जो भगवा रंग का जो उद्गार होता है, एक कह सकते हैं कि लाल रंग तो उत्कृष्ट नहीं होगा कहने के लिए, भगवा रंग वहाँ पर सटीक बैठता है कि भगवे रंग से जब पूरा संसार वहाँ पर लालयित हो जाता है, तो कहा जा रहा है कि जिस प्रकार से आप सिल पर केसर को पीसिए तो पूरे सिल में जो है केसर का रंग हो जाता है, उसी प्रकार से आसमान में सूर्य की लालिमा फैल गई है, जैसे धुल गई हो, यानी कि वहाँ पर लग रहा है जैसे पूरे सिल को, पूरे आसमान को धुल दिया गया। स्लेट पर या लाल खड़िया चाक मल दी हो किसी ने। अब देखिए स्लेट भी काली होती है, जो बच्चे की स्लेट होती है, तो जब आप वहाँ पर लाल चाक से लिखेंगे तो उसी प्रकार से लगेगा कि खड़िया लाल चाक से जब धुल दी गई हो, तो वैसे जब आसमान को तीन यहाँ पर प्रतिमानों में मान लिया गया। देखिए पहला शंख माना गया जिसको राख से लिपा हुआ चौका माना गया, उसके बाद ये कहा गया कि शिल है, शिल पर जिस प्रकार से सूर्य की लालिमा किरणें उसको प्रकान्वित प्रकाशित कर रही हैं, उस प्रकार से वो उसको मान लिया गया। और यहाँ पर तीसरे में स्लेट माना गया, जिस प्रकार से बच्चा छूही के आकार को पकड़ करके, चौक को पकड़ कर लिखता है, वैसे ही कहा जा रहा है कि स्लेट को किसी ने लाल चाक से, खड़िए चाक से मल दी हो, वहाँ पर पूरी तरह से लालिमा भर कर दी हो। नील जल में या किसी और किसी की और झिलमिल दे जैसे हिल रही हो। जिस प्रकार से आप देखते हैं कि पानी में आपको किसी की देह झिलमिल हिलती हुई दिखती है, उसी तरह से दिख रहा है कि और जादू टूटता इस उषा का अब सूर्योदय हो रहा है, कि जो आगमन है सूर्यदेव का वो कहीं ना कहीं आकाश कर रहा है, आकाश बता रहा है कि कोई न कोई यहाँ पर आ रहा है। झिलमिल से देह उसकी हिल रही है थोड़ी थोड़ी, जैसे पानी में आप झिलमिल देह किसी की जैसे दिखते हैं कि पानी में के किनारे कोई व्यक्ति खड़ा है, फिर कोई जानवर खड़ा है या फिर कोई पेड़ है, और पानी हवा के कारण उसमें थोड़ा तो थोड़ा संवेग होता रहता है, थोड़ा थोड़ा उसमें गति हमेशा सदैव विद्यमान रहती है, विद्यमान रहती है। तो वहाँ पर बताया जा रहा है कि सूर्यदेव का जो आहट है, सूर्यदेव को जो आने का संदेशा है, वो कहीं ना कहीं आकाश जो है वो उसको कहीं ना कहीं एक तरह से निर्देशित कर रहा है। और जादू टूट रहा है किसका? उषा का। क्यों? क्योंकि अब सूर्योदय हो रहा है। सूर्योदय होने के पहले आकाश इतना दिव्य दृष्टावान होता है कि आप उसको मूक दृष्टा की तरह नहीं देख सकते, आपको कहीं न कहीं भाव विभोर कर देता है। इसीलिए कहा जाता है कि आप सुबह उठिए और सुबह उठ कर के आप एक अच्छे नज़ारे का आनंद लीजिए। कहा, कहा जाता है कि उठो जागो जीवन के प्रभात, चल रहा यहाँ पर मलय बात। जो मलय पर्वत से आने वाली हवाएं हैं वो कहीं न कहीं चल रही, तो आप सुबह उठिए और सूर्योदय का जो है आनंद लीजिए, भाव विभोर होकर के जो उषा का आनंद है उसको लीजिए, और जो मलय पर्वत से आने वाली हवाएं हैं वो भी कहीं न कहीं आपको स्वस्थ बनाती हैं। तो हमारी कविता यहीं पर थी। बहुत ही अच्छा प्रकृति का वर्णन यहाँ पर जो है हमारे कवि द्वारा किया गया है। और ख़ास बात यहाँ पर यह थी कि तीन तरह से प्रतिमानों में जिस प्रकार से कवि ने सूर्योदय और प्रकृति को वर्णित किया है, उस प्रकार से शायद ही किसी कवि ने इतने आख्यान्वित तौर पर किया हो। तो यहाँ पर हमारी कविता यहाँ पर समाप्त होती है। कोई भी आपको कमेंट हो, कोई भी क्वेरी हो, कोई भी सजेशन हो तो ज़रूर दीजिएगा। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Sapiens Quest. जय हिंद, जय भारत, नमस्तुभ्यम, वंदे मातरम।